नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम लक्ष्मीकांत और मैं एक NGO consultant हूँ और आज के वीडियो में हम बात करेंगे NGO Darpan के बारे में, जिसे बहुत सारे आप लोग जानते हैं niti aayog इस नाम से भी। ओके, अगर आपकी संस्था है, ट्रस्ट है या सोसाइटी है या फिर सेक्शन एट कंपनी है तो आपको NGO Darpan में रजिस्ट्रेशन करना मैंडेटरी है। मैंडेटरी क्यों है? क्योंकि रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको एक यूनिक नंबर मिलता है, जिसे हम दर्पण नंबर भी बोलते हैं, दर्पण आईडी बोलते हैं। जैसे पैन नंबर रहता है वैसे एक नंबर रहता है, जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उसके बाद मिलता है। जब भी आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ जब भी आप ग्रांट लेने के लिए अप्लाई करते हैं, प्रपोजल भेजते हैं, तो उस टाइम पे एनजीओ वो डिपार्टमेंट के लोग आपको NGO Darpan की जो भी आईडी है वो डिमांड करते हैं। अगर आप ई अनुदान में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपके पास दर्पण आईडी होना मैंडेटरी है। अगर आप एफसीआरए में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो भी आपके पास दर्पण आईडी होना मैंडेटरी है। Without Darpan ID, without niti aayog number जो भी बोलेंगे आप, उसके सिवा आप एफसीआरए में रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, ई अनुदान में रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। गवर्नमेंट में जब भी अप्लाई करना चाहते हैं किसी ग्रांट के लिए, विदाउट दर्पण आईडी आप अप्लाई नहीं कर सकते। ओके, इसके साथ साथ ही अगर आप ट्वेल्व ए टी जी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ पे भी ट्वेल्व सॉरी ट्वेल्व ए टी जी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ भी दर्पण आईडी का नंबर मांगता है, लेकिन वहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, वहाँ पे ऑप्शनल है। ठीक है, ऑप्शनल क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को भी मालूम है कि बहुत सारे संस्था के पास अभी भी दर्पण आईडी नहीं है, बहुत सारे संस्था ने अभी भी अप्लाई नहीं किया है। तो आज हम थोड़े में देखेंगे कि अगर आप चाहते हैं दर्पण आईडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स या इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए ताकि आप दर्पण आईडी के लिए अप्लाई कर सकते। और ये रजिस्ट्रेशन बहुत आसान है, आप खुद भी कर सकते हैं। अगर आपको कहीं भी दिक्कत आती है तो मैं आपको मदद करूंगा, लेकिन मदद पेड होगी, फ्री नहीं होगी। फ्री चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे दिया है, वहाँ पे मैंने पूरा वीडियो बनाया है स्टार्ट से लेकर एंड तक कैसे अप्लाई करते हैं, वो आप स्टेप बाय स्टेप देखिए। नहीं समझ में आया तो फिर से रिवाइंड करके देख लीजिए, फिर से आगे पीछे करके, लेकिन समझ में आ जाएगा आपको। तो देखिए, पहला तो एक है कि अगर आप दर्पण आईडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके संस्था के पास पैन कार्ड होना मैंडेटरी है। विदाउट पैन कार्ड तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। और वहाँ पे भी देखिए बहुत सारे लोग एक गलती करते हैं कि बहुत बार क्या होता है कि पैन कार्ड पे नाम अलग रहता है और सोसाइटी सर्टिफिकेट के ऊपर या फिर ट्रस्ट डीड में नाम अलग रहता है। क्यों रहता है अलग? क्योंकि जब भी आप पैन कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो पैन सेंटर वाला कुछ ना कुछ मिस्टेक कर देता है आपके नाम में, तो फिर फ्यूचर में दिक्कत आ सकती है। तो जब भी आप पैन कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो पहले सी पूरी तरह से चेक कीजिए कि स्पेलिंग उसने बराबर डाली है नहीं डाली है, रजिस्ट्रेशन की जो डेट है वो बराबर डाली है नहीं डाली है, वो कंफर्म करने के बाद ही आप किसी भी चीज़ के लिए अप्लाई करें। जो भी ट्वेल्व ए टी जी है, दर्पण आईडी है, कोई भी आगे का प्रोसेस तभी स्टार्ट कीजिए अगर आपके संस्था के पैन कार्ड के ऊपर नाम सही है। नहीं है सही तो पहले करेक्शन करवा के लीजिए और बाकी सारी चीज़ों के लिए अप्लाई कीजिए आप। ठीक है, ये तो हो गया पैन नंबर। पैन नंबर होने के बाद आपके संस्था के पास जो भी सर्टिफिकेट है, अगर सोसाइटी है तो सोसाइटी का सर्टिफिकेट लगेगा, ट्रस्ट है तो ट्रस्ट का डीड लगेगा, अगर सेक्शन एट कंपनी है तो सेक्शन एट कंपनी का सर्टिफिकेट लगेगा। ओके, आपके हिसाब से आपकी कौन सी कौन से टाइप की संस्था है उसके अकॉर्डिंग ये डॉक्यूमेंट मैं आपको बता रहा हूँ। उसके साथ क्या आपके जो मेंबर्स हैं, mainly three members, president, secretary और ट्रेजरर, इनके आधार कार्ड और पैन कार्ड आपके पास होने चाहिए। क्यों होने चाहिए? क्योंकि वहाँ पे जो नाम डालेंगे ना आप, वो आधार कार्ड पे और पैन कार्ड पे जैसा है वैसा ही आपको डालना है। वहाँ पे अगर आप मिस्टेक करेंगे तो इन लोगों का नाम वहाँ पे रिकॉर्ड नहीं होगा। ठीक है, इसके साथ साथ ही इनका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। संस्था का फुल एड्रेस आपको वहाँ पे डालना पड़ता है, जो भी रजिस्टर्ड एड्रेस है या फिर ऑफिस एड्रेस है वहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। तो यहाँ तक तो आपको कुछ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में लिखिए कि कौन सा पॉइंट आपको समझ में नहीं आया। तो देखिए हमारा आगे का पॉइंट बच गया है कि आखिरी पॉइंट सात नंबर का, क्योंकि मैंने सारे पॉइंट्स कवर किए हैं। सात नंबर का पॉइंट बच बचा है कि details of fund received from government, या फिर किसी कंपनी से अगर आपको फंड मिला है तो वहाँ पे डिटेल्स पिछले तीन सालों के डिटेल्स देने पड़ते हैं वहाँ पे। ठीक है, अगर मिला है तो डाल दीजिए, नहीं मिला है तो ज़ीरो ज़ीरो डालिए या फिर नॉट रिसीव्ड कमेंट वहाँ पे लिखिए नॉट रिसीव्ड, ऐसा करके सेव करके आप आगे जा सकते हैं। ठीक है, ये तो मैंने आपको ब्रीफ में बताया कि NGO darpan के लिए आपको आपके पास क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए और वहाँ पे अपलोड करने पड़ते हैं सर्टिफिकेट, अगर सोसाइटी है तो सेक्शन एट कंपनी है तो सर्टिफिकेट, और ट्रस्ट डीड है तो सॉरी ट्रस्ट है तो ट्रस्ट डीड वहाँ पे अपलोड करना पड़ता है वेबसाइट के ऊपर। और उसकी जो साइज़ है वो दो एम बी से कम होनी चाहिए। दो एम बी से ज़्यादा है तो वो सिस्टम एक्सेप्ट नहीं करेगा, आपको एरर दे देगा, रिजेक्ट कर देगा। तो अगर आपके ट्रस्ट डीड की साइज़ अगर ज़्यादा है दो एम बी से ज़्यादा, तो उसकी साइज़ कम कैसे करते हैं इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, तो फिर भी और मैंने देखिए मैंने बहुत सारे वीडियोस आपके एनजीओ से रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी बना के रखी है, आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए ट्वेल्व ए टी जी में रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना के रखा, स्टेप बाय स्टेप बच्चों की तरह मैंने समझाया है। ठीक है, इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो ट्वेल्व ए टी जी अगर आप किसी और को देंगे, जो भी आप देंगे दस हज़ार बीस हज़ार मार्केट में, वो पैसा आपका बच जाएगा। अगर आपको पैसा बचाना है तो मेरा वीडियो देखिए, स्टेप बाय स्टेप देखिए, अगर नहीं बचाना है तो छोड़ दीजिए, किसी और को काम दीजिए, वो भी खुश आप भी खुश। ठीक है, तो मुझे लगता है कि मैंने इस वीडियो में सारी चीज़ें आपको बता दी है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे और किसी नई जानकारी के साथ जो आपकी संस्था के लिए अच्छी होगी। ओके, हम अगले वीडियो में देखेंगे कि ई अनुदान में रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। एक बार आपका दर्पण का रजिस्ट्रेशन हो गया, उसके बाद दर्पण आईडी का यूज़ करके हम ई अनुदान में रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं वो भी हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।